अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। chocolate stuffed donuts किसको पसंद नहीं होते? ऑब्वियसली सबको पसंद होते हैं। पर क्या आपको पता है कि वही चॉकलेटी स्टफ सॉफ्ट donuts बनाने के लिए कौन से सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होती है? वही इंग्रेडिएंट्स मैं आज आपके साथ आज की recipe में शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा।
सबसे पहले आपने एक बाउल में 250 ग्राम मैदा, 25 ग्राम चीनी, 3 ग्राम नमक और 5 ग्राम इंस्टेंट यीस्ट डालकर आपने इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का अंडा ऐड करेंगे जो 50 ग्राम का अंडा है। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 140 ग्राम मिल्क और 25 ग्राम हम इसमें बटर ऐड करेंगे। रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए बटर। उसके बाद अब हम इसको मशीन में ऐड करेंगे और हम इसे मिक्स कर देंगे। जब जो मिक्सचर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए तब आपने मशीन को बंद कर लेनी है। उसके बाद आपने इसको 30 मिनट का ब्रेक देना है। उसके बाद आपने इस आटे को 7 मिनट तक मशीन में गूंद लेना है। प्रेफरेबल है अगर आप आटा मशीन में ही गूंद दो तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि आपको काफ़ी अच्छा और स्मूथ रिजल्ट्स मिलेंगे। उसके बाद आपने एक बाउल को बटर या ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेना है और आपने डो को रख देना है उसमें। उसके बाद आपने डो को फ्रिज में 12 से 24 घंटे के लिए रख देना है। इस प्रोसेस को स्लो फर्मेंटेशन प्रोसेस कहते हैं, जिसमें डो स्लोली स्लोली राइज होती है। उसके बाद आप ये देख देख सकते हैं, जब मैं डो का फर्स्ट लेयर रिमूव करती हूँ तो ये आप देख सकते हैं कि जालियाँ बनी हुई हैं। इसका मतलब है कि हमारी जो डो है वो काफ़ी अच्छे तरीके से राइज़ हुई है। ये देखिए, हमने डो को 24 घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था, वो अच्छे से राइज़ हो चुका है। उसके बाद हमने फ्रिज से निकाल के डायरेक्ट आपने उसे काउंटर टॉप पर रख देना है। हम थोड़ा सा ड्राई मैदा भी स्प्रिंकल कर देंगे और जो डो है उसको हम रोलिंग पिन की मदद से अच्छे से रोल कर देंगे। आपने डो को बहुत ज़्यादा नहीं बेलना, डो को हम थोड़ा थिक ही रखेंगे। अगर आपको हमारी वीडियोस, हमारी recipes पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को SUBSCRIBE भी ज़रूर करें। SUBSCRIBE करते वक्त आपने बेल आइकन लाजमी प्रेस करना है ताकि आपको डेली नोटिफिकेशंस मिलती रहें ज़बरदस्त recipes की। और ये देखिए, डो को आपने इतना थिक बेलना है। उसके बाद आपने जो साइज़ आपको पसंद हो उस साइज़ का कप लेके या राउंड कटर लेकर डो को राउंड शेप में कट कर देना है। अब आपने बटर पेपर को स्मॉल स्क्वायर्स में कट करके जो हमने डो को कट किया था वो हम उसके ऊपर रख देंगे और आपने इसे कवर करके तकरीबन दो घंटे के लिए राइज होने के लिए रख देना है। ये देखें, अब ये साइज़ में डबल हो चुके हैं। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। ये देखिए, ऑयल को मैंने पहले ही स्लो टू मीडियम फ्लेम पर गर्म होने के लिए रख दिया था। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तब आपने फ्लेम को स्लो कर देना है और आपने donuts को उसमें रख देना है। donuts को आपने थोड़ा सा टाइम देना है, जब वो नीचे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब आपने उन्हें टर्न कर देना है।
इतनी ज़बरदस्त और सीक्रेट recipe मैं आपके साथ शेयर करती हूँ यार, एक लाइक तो बनता है, वीडियो को लाइक ज़रूर करना। Donuts को फ्लिप करने के बाद आपने बटर पेपर को रिमूव कर देना है और आपने उसे दूसरी साइड से भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने देना है। अगर आप कोई भी recipe रिक्वेस्ट करना चाहते हैं या हमारे चैनल के लिए कोई सजेशन देना चाहते हैं तो you guys are most welcome, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Donuts को हम बहुत ज़्यादा कुक नहीं करेंगे, जैसे ही दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाए आपने इसे ऑयल से रिमूव कर देना है, क्योंकि हमने इसे राइज़ होने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम दिया था तो ये बहुत जल्दी कुक हो जाएंगे। अब आपने एक बाउल में चीनी लेनी है। यहाँ पे मैंने, अगर आपके पास दानेदार चीनी है तो आपने उसे थोड़ा सा ग्राइंड कर लेना है, थोड़ा सा, ताकि उसकी जो थिकनेस है वो कम हो जाए। उसके बाद आप जैसे ही donuts को फ्राई कर लो, आपने डायरेक्ट उसे चीनी में कोट कर देना है और आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त donuts फ्राई हुए हैं। ट्रस्ट में ये सीक्रेट recipe आपके साथ कोई शेयर नहीं करेगा। अब हम donuts को सेंटर में नाइफ़ की मदद से होल कर देंगे। उसके बाद आपने उसमें chocolate की फिलिंग कर देनी है। जो भी chocolate आपको पसंद हो आपने उसे मेल्ट करके उसके अंदर फिलिंग कर देनी है। अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कितना ज़बरदस्त ये तो डोनट तैयार हुआ है, मैं आपको बता नहीं सकती। मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप मज़ीद कौन सी recipes हमारे चैनल पे देखना चाहते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की recipe पसंद आई होगी। इस तरह की और मज़ेदार recipes देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर subscribe करें। Thank you so much for watching.